Hello guys, this is Himanshu and welcome to Arduino programming series. इस सीरीज में हम लोग सिर्फ और सिर्फ आर्डिनो की प्रोग्रामिंग सीखेंगे from very basic to advance. तो गाइस ये इस सीरीज का फोर्थ tutorial वीडियो है। इस वीडियो में मैं आपको Arduino Software का one of the most important tool जो होता है serial monitor, उसके बारे में बताने वाला हूँ। गाइस serial monitor बहुत ही इंपॉर्टेंट टूल है जिसको यूज़ करके हम लोग सीरियल कम्युनिकेशन कैसे हो रहा है वो देख सकते हैं। तो इस वीडियो में सीरियल कम्युनिकेशन क्या है मैं आपको वो भी बताऊंगा, serial monitor को कैसे यूज़ करते हैं, serial monitor पे कैसे कोई डेटा सेंड कर सकते हैं, कैसे कोई डेटा प्रिंट कर सकते हैं, ये सारी चीज़ें हम लोग इस वीडियो में देखेंगे। So guys without wasting any time let's get started. So guys serial monitor पे जाने से पहले हमें सीरियल कम्युनिकेशन के बारे में अच्छे से समझना होगा यहाँ पर कि आखिर ये सीरियल कम्युनिकेशन है क्या। तो गाइस इसे समझाने के लिए हम एक एग्जाम्पल कंसिडर करते हैं जहाँ पर मेरे पास एक Arduino UNO बोर्ड है। इस Arduino UNO बोर्ड पे आपको D0 और D1 मिलेगा। ये दो डिजिटल पिन, इसे हम RX और TX पिन भी कहते हैं। तो गाइस ये जो RX और TX पिन होता है ये UART कम्युनिकेशन प्रोटोकॉल को यूज़ करके डेटा कम्युनिकेट करता है और इस UART कम्युनिकेशन प्रोटोकॉल को ही सीरियल कम्युनिकेशन भी कहते हैं। गाइस जिन लोगों को नहीं पता है कि UART कम्युनिकेशन प्रोटोकॉल क्या है उनको मैं एकदम सिंपल वे में आपको बता देता हूँ कि जो भी सेंसर्स के अंदर आपको TX और RX पिन मिलेंगे वो TX और RX पिन UART कम्युनिकेशन प्रोटोकॉल को यूज़ करके ही डेटा कम्युनिकेट करते हैं। उस कम्युनिकेशन प्रोटोकॉल में एक ट्रांसमीटर पिन होता है और एक रिसीवर पिन होता है। ट्रांसमीटर पिन डेटा को ट्रांसमिट करता है और रिसीवर पिन डेटा को रिसीव करता है। तो ऐसे करके वहाँ पर कम्युनिकेशन होता है। तो ये होता है सीरियल कम्युनिकेशन। सीरियल कम्युनिकेशन में दो पिन इन्वॉल्व होते हैं, TX और RX, that is transmitter and receiver. अब गाइज ये जो TX और RX पिन है आर्डिनो बोर्ड के, यही दोनों TX और RX पिन हमारे प्रोग्रामिंग पोर्ट पे भी कनेक्टेड रहता है। ये इस बोर्ड के अंदर से ही कनेक्टेड रहता है हमारे प्रोग्रामिंग पोर्ट को, जिसके थ्रू हम लोग यहाँ पर आर्डिनो में प्रोग्राम अपलोड करते हैं। तो गाइस ये जो प्रोग्राम अपलोड होता है आर्डिनो में वो भी ये TX और RX पिन को यूज़ करके अपलोड हो रहा होता है। तो गाइस इसका मतलब क्या है कि हम हमारे पीसी के थ्रू या फिर हमारे लैपटॉप के थ्रू भी डेटा कम्युनिकेट कर सकते हैं आर्डिनो बोर्ड को बाय यूजिंग दिस UART और सीरियल कम्युनिकेशन प्रोटोकॉल। और serial monitor एक ऐसा टूल है Arduino Software का जिसको यूज़ करके हम इस सीरियल कम्युनिकेशन को ऑब्जर्व कर सकते हैं कि कौन सा डेटा सेंड हुआ, कौन सा डेटा रिसीव हुआ, क्या कम्युनिकेशन हो रहा है, ये हम serial monitor के थ्रू पता लगा सकते हैं। तो गाइस अब हम लोग यहाँ पर क्या करेंगे, हम लोग हमारे पीसी के थ्रू इस आर्डिनो के साथ कम्युनिकेट करेंगे फ्रॉम दिस प्रोग्रामिंग पोर्ट और उसे serial monitor पे प्रिंट करेंगे। तो देखते हैं कि ये चीज़ आखिर होगी कैसे। तो चलते हैं अब Arduino Software पर। गाइस प्रोग्रामिंग से पहले हम लोग यहाँ पर आर्डिनो बोर्ड को कनेक्ट कर लेते हैं।
तो गाइस यहाँ पर मैं एक प्रोग्राम लिखने जा रहा हूँ जहाँ पर मैं इस पीसी के थ्रू डेटा सेंड करूँगा आर्डिनो बोर्ड को और उस डेटा को मैं यहाँ पर Serial Monitor पे प्रिंट करूँगा। तो इसके लिए आप प्रोग्रामिंग कैसे होगी? तो गाइस यहाँ पर हम लोग कोई पिन्स तो यूज़ नहीं कर रहे आर्डिनो बोर्ड के, हम लोग यहाँ पर सिंपली प्रोग्रामिंग पोर्ट के थ्रू आर्डिनो के साथ डेटा कम्युनिकेट करने वाले हैं। और मैंने आपको बताया है कि जो हमारा प्रोग्रामिंग पोर्ट होता है वो डिजिटल पिन 0 और डिजिटल पिन 1 यानी कि टी एक्स और आर एक्स पिन को कनेक्टेड रहता है। तो गाइस आप जब भी यहाँ पर कोई भी सीरियल कम्युनिकेशन कर रहे हो, जब भी आप उस डी ज़ीरो या डी वन पिन को यूज़ कर रहे हो, तब हमेशा आपको यहाँ पर एक लाइन आपको लिखनी ही है जो है serial dot begin. Guys serial dot begin ये वो लाइन है जिसको यूज़ करके सीरियल कम्युनिकेशन इनिशियलाइज होता है। अब यहाँ पर मैं पीसी के थ्रू आर्डिनो के साथ डेटा कम्युनिकेट करने वाला हूँ, तो उसके लिए भी मुझे ये सीरियल डॉट बिगिन लिखना होगा। अगर मैं कोई और मॉड्यूल कनेक्ट करता हूँ टी एक्स और आर एक्स पिन को आर्डिनो के साथ, तब भी मुझे ये लाइन लिखना होगा। जब भी हम सीरियल कम्युनिकेशन को यूज़ करेंगे तब तब हमें ये सीरियल डॉट बिगिन लाइन लिखना ही होगा हमारे प्रोग्रामिंग में। अब मैं इसे वॉइड सेटअप में लिख रहा हूँ क्योंकि मुझे सिर्फ एक ही बार इसे एग्जीक्यूट करना है, इस लाइन को बार-बार एग्जीक्यूट करना नहीं रहता, तो इसके लिए ये लाइन को हम वॉइड सेटअप में लिखेंगे। आफ्टर दैट इस सीरियल डॉट बिगिन के बाद में आपको एक बॉड रेट देना होता है कि किस बॉड रेट पे ये कम्युनिकेशन होगा। जिन लोगों को नहीं पता कि बॉड रेट क्या होता है, मैं बता देता हूँ कि बॉड रेट एक स्पीड होता है, एक कम्युनिकेशन स्पीड होता है जिसका यूनिट बिट्स पर सेकेंड में होता है। अब यहाँ पर मैं अगर सपोज लिखता हूँ बॉड रेट 9600, तो ये क्या हो गया, 9600 बिट्स पर सेकेंड पे यहाँ पर डेटा कम्युनिकेशन होगा। जो भी हमारा सीरियल कम्युनिकेशन होगा वो 9600 बिट्स पर सेकेंड के स्पीड पर होगा। और मोस्टली जितने भी डिवाइसेस है वो इस बॉड रेट पे ही ऑपरेट होते हैं 9600। तो इसके लिए मैं यहाँ पर अभी 9600 ही लिखूंगा। अब मैं इस ब्रैकेट को क्लोज कर देता हूँ, देन सेमी कॉलन। तो यहाँ पर ये लाइन हो गई। इस लाइन के थ्रू अब आर्डिनो बोर्ड को पता चल जाएगा कि उसे सीरियल कम्युनिकेशन को एग्जीक्यूट करना है। तो यहाँ पर अब सीरियल कम्युनिकेशन एग्जीक्यूट होगा। अब गाइज इसके बाद हमें क्या करना है, गाइज यहाँ पर जो Serial Monitor है, इस Serial Monitor पे ये जो लाइन है, ये जो बार है, इस बार के थ्रू मैं यहाँ पर डेटा सेंड करने वाला हूँ। तो यहाँ पर मैं ऐसे सपोज कोई भी डेटा लिखूंगा और इसे एंटर कर दूंगा। तो यहाँ पर क्या हो रहा है, ये जो मेरा Serial Monitor है, ये Serial Monitor क्या कर रहा है, ये जो भी मैं कैरेक्टर एंटर कर रहा हूँ इस कैरेक्टर को वो आर्डिनो को अपने आप सेंड कर देता है। मुझे यहाँ पर कोई प्रोग्राम लिखने की ज़रूरत नहीं है, ये अपने आप उस यूएसबी पोर्ट के थ्रू इस कैरेक्टर को, ये जो भी मैं कैरेक्टर यहाँ पर एंटर कर रहा हूँ, इन कैरेक्टर्स को वो आर्डिनो बोर्ड को सेंड कर देगा। अब मुझे यहाँ पर क्या करना है, जो भी कैरेक्टर्स मैं सेंड कर रहा हूँ उसे मुझे यहाँ पर डिस्प्ले करना है कि मैं क्या कैरेक्टर सेंड कर रहा हूँ आर्डिनो बोर्ड को। तो उसके लिए मैं क्या प्रोग्राम लिखूंगा अब यहाँ पर, उसके लिए गाइज यहाँ पर मैं क्या करूँगा, यहाँ पर जो भी डेटा आर्डिनो को सेंड हो रहा है इस पीसी के थ्रू, जैसा मैंने आपको बताया Serial Monitor के थ्रू जो भी डेटा सेंड हो रहा है आर्डिनो को, उस डेटा को मैं यहाँ पर रीड करूँगा। तो उस डेटा को कैसे रीड करना है अब मैं वो बता देता हूँ आपको। तो उस डेटा को सबसे पहले तो मैं रीड करूँगा और एक वेरिएबल के अंदर स्टोर करूँगा। तो इसके लिए मैं सबसे पहले यहाँ पर एक वेरिएबल डिफाइन करूँगा। तो उस वेरिएबल को डिफाइन करने के लिए जो डेटा टाइप मैं यूज़ करूँगा वो होगा कैर।
और char is a short form for character. तो यहाँ पर मैं कैरेक्टर में डेटा को सेंड कर रहा हूँ, तो इसके लिए मैं यहाँ पर कैर यूज़ करूँगा और एक वेरिएबल का नेम जो होगा यहाँ पर val. So now char val is equal to, अब जो मुझे डेटा रीड करना है तो उस डेटा को रीड करने के लिए कमांड है सीरियल डॉट रीड। तो ये एकदम सिंपल कमांड है। ये सीरियल डॉट रीड ये क्या करेगा, जो भी सीरियल कम्युनिकेशन हो रहा है आर्डिनो के साथ उस सीरियल कम्युनिकेशन को रीड करेगा और यहाँ पर वैल इस वेरिएबल के अंदर स्टोर कर देगा। अब हमें क्या करना है, सिंपली इस वैल को प्रिंट करना है Serial Monitor पे। तो गाइस अब यहाँ पर Serial Monitor पे आपको कुछ भी प्रिंट करना हो तो उसके लिए कमांड है सीरियल डॉट प्रिंट। तो ये कमांड है Serial Monitor पे प्रिंट करने के लिए। अब हमें क्या प्रिंट करना है, हमें वो वैल्यू प्रिंट करना है जो इसने रीड की है और वैल इस वेरिएबल के अंदर स्टोर की है। तो उसके लिए हम क्या करेंगे, हम इस वेरिएबल को डायरेक्टली यहाँ पर लिख देंगे। तो ये लाइन क्या करेगा, ये लाइन इस वेरिएबल के अंदर जो भी डेटा स्टोर्ड रहेगा उस डेटा को हमारे Serial Monitor पे प्रिंट कर देगा। तो गाइज ये बहुत ही सिंपल कोड है। अब इस कोड को हम अपलोड करते हैं और देखते हैं कि हमारा जो डेटा है वो Serial Monitor पे प्रिंट होता है कि नहीं। तो इस कोड को मैं अपलोड कर देता हूँ। सो गाइज अब प्रोग्राम अपलोड हो चुका है। Now let's open the serial monitor. तो गाइज अब देख सकते हैं कि Serial Monitor पे ऐसा गार्बेज डेटा आ रहा है, ऐसा क्वेश्चन मार्क क्वेश्चन मार्क आ रहा है, यहाँ पर तो कुछ प्रॉपरली चल ही नहीं रहा। तो ये क्या हो रहा है, ये ऐसा क्यों हो रहा है? क्योंकि गाइज यहाँ पर हम लोग ने क्या किया है, हम लोग ने यहाँ पर डायरेक्टली लिखा है val is equal to serial dot read. अब गाइज यहाँ पर कम्युनिकेशन हो ही नहीं रहा, मैंने कुछ डेटा सेंड ही नहीं किया है, तो भी ये कोई भी गार्बेज वैल्यू को रीड कर लेगा और वैल इसके अंदर स्टोर कर देगा और वही गार्बेज वैल्यू अब यहाँ पर Serial Monitor पे प्रिंट हो रही है। तो ये बहुत ही ज़्यादा बड़ा एक प्रॉब्लम हो रहा है यहाँ पर। अब इसको सॉल्व कैसे किया जाए, तो गाइज इसको सॉल्व करने के लिए आपको एक कंडीशन एंटर करना होगा यहाँ पर, जिसके वजह से ये गार्बेज डेटा ना ले। इसके लिए कंडीशन मैं यहाँ पर एंटर करूँगा जो होगा इफ़। गाइज इफ़ एक कंडीशन स्टेटमेंट है, इसके बारे में हम इस सीरीज़ में और देखेंगे कि इफ़ क्या होता है, वाइल क्या होता है, ये सारी चीज़ें हम लोग इस प्रोग्रामिंग सीरीज़ में देखने वाले हैं। यहाँ पर मेरा मेन मोटो आपको Serial Monitor के बारे में समझाना है। तो यहाँ पर कंडीशन लिखेंगे if serial dot available. Guys इसका मतलब होता है कि जब सीरियल कम्युनिकेशन हो रहा हो तब ये कंडीशन ट्रू होगी, अदरवाइज ये कंडीशन फॉल्स होगी। तो जब भी सीरियल कम्युनिकेशन होगा तब ये कंडीशन ट्रू होगा और इस कंडीशन के अंदर के स्टेटमेंट को वो फिर एग्जीक्यूट करेगा। तो यहाँ पर हमें लिखना है if serial dot available is equal to equal to one, यानी कि कम्युनिकेशन हो रहा है तब वो इस कंडीशन के अंदर जाएगा और इस कंडीशन के अंदर जो भी स्टेटमेंट लिखे हुए हैं उसे एग्जीक्यूट करेगा। गाइज यहाँ पर आपको कर्ली ब्रैकेट्स का ध्यान रखना है। यहाँ पर मैंने कंडीशन इफ कंडीशन का कर्ली ब्रैकेट ओपन किया है, उसे देन क्लोज किया है और यहाँ पर वॉइड लूप का जो कर्ली ब्रैकेट ओपन था उसे लास्ट में क्लोज किया है। तो अब यहाँ पर यह हमारा फाइनल प्रोग्राम है। अब इस कोड को अपलोड करते हैं और देखते हैं कि हमारा जो डेटा है वो मॉनिटर पे प्रिंट होता है कि नहीं प्रॉपरली।
तो गाइज अब देख सकते हैं कि यहाँ पर कोई भी गार्बेज डेटा नहीं आ रहा। दैट मीन्स हमारा प्रोग्राम प्रॉपरली वर्क होगा यहाँ पर, क्योंकि ये इफ़ सीरियल डॉट अवेलेबल यानी कि जब सीरियल कम्युनिकेशन होगा तभी वो इस स्टेटमेंट को एग्जीक्यूट करेगा। तो अब यहाँ पर मैं एक डेटा सेंड करके देखता हूँ। सो यहाँ पर मैं एच ये कैरेक्टर सेंड कर रहा हूँ। सो आप देख सकते हैं कि एच यहाँ पर Serial Monitor पे प्रिंट हो गया। तो जो भी मैं डेटा यहाँ पर आर्डिनो को सेंड करूँगा वो Serial Monitor पे यहाँ पर प्रिंट हो जाएगा। तो गाइज ये था बेसिक कंसेप्ट Serial Monitor का, कैसे हम लोग डेटा को Serial Monitor पे शो कर सकते हैं, Serial Monitor कैसे यूज़ किया जाता है। आई होप कि आपको इससे Serial Monitor क्या है, सीरियल कम्युनिकेशन क्या है, ये सारी चीज़ें क्लियर हो गई होगी। गाइज अगर कुछ भी डाउट रहेगा Serial Monitor के ऊपर तो आप कमेंट सेक्शन में मुझे पूछ सकते हैं, मैं ज़रूर आपको रिप्लाई करूंगा। सो गाइज अगर ये वीडियो पसंद आया तो hit the like button, also share this video जिनको Arduino Programming के बारे में और सीखना है। सो गाइज इस वीडियो के लिए बस इतना ही। Thank you so much for watching this video. See you again in the next video.